नमस्कार सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार और मेरा राम राम। धर्मवीर जी को दो बार मौका मिल चुका, वो BJP से हैं। अब दान सिंह जी पांच बार विधायक रह लिए और एक rao bahadur singh जी हैं जिन्होंने शिक्षा की शुरुआत करी। छोटे से बच्चा, पांच साल का बच्चा भी इन्हें जानता है कि हाँ भाई ये तो बहादुर है। आप देख रहे होंगे कि कैसे जिस भी गांव में जा रहे हैं तो इनकी पब्लिक इनके आगे बैठी हुई है। कुलदीप बिश्नोई जी आए थे, सब जानते ही हैं, बड़े बड़े वादे किए, सारे वोट ले लिए, वोट बांध के अपना सीधा हिसार चले, सिम तोड़ी फेंकी और कभी यहां मुड़ के देखा नहीं। भाई आज की पब्लिक को वो आदमी चाहिए जो पब्लिक के बीच बैठकर उनका सुख दुख जाने, उनके साथ व्यवहार रखे, उनके सुख दुख में काम आए। इस प्रकार के ये व्यक्ति हैं। मैं आपको गारंटी से कह रहा हूं, ये जितनी बार एमएलए बन लिए बन लिए, आगे से ना ये एमएलए बनने वाले, ना इनके परिवार से कोई एमएलए बनने वाला। और प्राइम मिनिस्टर चेयर पर बैठ के इस तरह की बातें करना एक्सेप्टेड नहीं है आज के युवाओं को और आज के देश के लोगों को। हम एक होना चाहते हैं और मिलकर आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन कोई बहुत ही बड़ा हॉस्पिटल, मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल हमारे पास यहाँ पर नहीं है, उस पर ज़रूर काम होना चाहिए। गांव के लोगों को बरगला करके अपने बीच लेकर के चुनाव तो जीत जाते हैं, लेकिन कभी किसी का दिल जीत नहीं पाते। तो rao bahadur singh आपके पीछे बैठा हुआ है, सर ये काम है, बहादुर सिंह लाओ भाई, भाई परेशान नहीं करना, बहादुर सिंह बोल रहा हूँ। पूछना, लोग सवाल नहीं पूछते, लेकिन जब वो गांव के अंदर आते हैं तब आप सवाल क्यों नहीं पूछते उनसे? पैंसठ प्रतिशत युवा देश के अंदर बेरोजगार हैं, इसके ऊपर कोई बात ही नहीं करता। क्या होती है चार साल की नौकरी? मत दो ना, इससे अच्छा या तो पूरी दो। किसी के अंदर आज डर है ना दोनों के अंदर, तो rao bahadur singh का डर बैठा हुआ है उनके अंदर, और ऐसे ऐसे धड़कनें उनकी हिल रही हैं। इतने बड़े परिवार की टिकट काट करके हुड्डा साहब वहां दिल्ली बैठे, जो इनका दिख रहा है ये गुड़गांव से गाड़ियां ला लाकर चार सौ पांच सौ और गांव में जाकर गुड़गांव के लोग दिखा करके वोट लेने की कोशिश कर रहे हैं। पब्लिक इतनी बावली नहीं है। और आज चारों तरफ एक ही नारा चल रहा है जो गाड़ी पे भी लिखा हुआ है कि abki baar बहादुर पार।
नमस्कार दोस्तों, spokesperson पर मैं आप सभी के साथ एक बार फिर से, जैसा कि आपको पता है कि इस वक्त हम चुनावी दौरे पर हैं और मैं आपको बताऊं कि इस वक्त हम महेंद्रगढ़ भिवानी लोकसभा चुनाव 2024 का सर्वे कर रहे हैं और ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि इस बार भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा सीट से वो कौन से उम्मीदवार हैं जो जीत हासिल करेंगे। इस वक्त मैं ज़िला महेंद्रगढ़ में मौजूद हूं। मेरे साथ जिस शख्सियत को आप देख रहे हैं ये yudhveer singh हैं, जो जननायक जनता पार्टी में rao bahadur singh जी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर उनको चुनाव प्रचार में सहयोग कर रहे हैं।
तो मैं आपको बताऊं कि इस वक्त सुबह हमारी इनसे बातचीत हुई और मिलने का प्रोग्राम तय हुआ। तो अभी आप जैसा इनको देख पा रहे हैं, ये अभी वर्कआउट करके हमारे पास आए और फिर आते ही कहा चलिए Interview स्टार्ट करते हैं। तो आइए बातचीत करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि भाई जननायक जनता पार्टी की रणनीति क्या है, क्या इन्होंने प्लानिंग कर रखी है, किस बिहाफ पे या कौन सा ऐसा तरीका है जिसको ये फॉलो कर रहे हैं और चुनाव जीतने का अपना जो है गांव-गांव में जाके दौरा कर रहे हैं। तो आइए बातचीत करते हैं। नमस्कार जी।
नमस्कार सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार और मेरा राम राम।
तो युद्धवीर जी कैसे हैं आप?
मैं तो जी बिल्कुल बढ़िया हूँ, फिट हूँ और रोज़ सुबह उठ कर के डेली अपना वर्कआउट करता हूँ। और कहना चाहूँगा आज की युवा जनरेशन को कि आज की तारीख में जब ये मीडिया इतना हावी हो रखा है, हर व्यक्ति को रोज़ सुबह टाइम निकालना चाहिए और डेली वर्कआउट करना चाहिए अपनी लाइफ में।
तो चुनाव को लेकर जैसे तीन पार्टियां ज़्यादा चर्चा में हैं, एक congress, भाजपा और जजपा। तो अभी आपकी क्या कुछ रणनीति है loksabha चुनाव 2024 में?
देखिए, धर्मवीर जी को दो बार मौका मिल चुका, वो BJP से हैं और मैं गांव-गांव जा रहा हूँ, पब्लिक ने उन्हें बिल्कुल नकार रखा है और सोशल मीडिया पे फ़ोटोज़ भी आती हैं जहाँ पर वो बैठे हैं और सामने <laughs> दरी पे एक आदमी बैठा हुआ है। ये इनके हालात हैं। दूसरी तरफ congress है जिनका ये हाथ है और उन्होंने मौका दिया हुआ है दान सिंह को। अब दान सिंह जी पांच बार विधायक रह लिए, लेकिन कभी महेंद्रगढ़ हलके से आज तक वो बाहर नहीं गए। और जब भी विधायक बनते हैं तो उनका दूर वहाँ गुड़गांव घर है, सबको पता है, वहीं रहते हैं, वहीं से अपना बिजनेस करते हैं, अपना काम धंधा करते हैं। यहाँ पे आखिरी के बस एक महीना चुनाव लड़ने आते हैं और इस हलके के बाहर उन्हें ना कोई जानता है, ना कोई पहचानता है, ना कभी किसी के सुख दुख में गए और ना उन्होंने कोई कार्य करे। और हमारे हलके में भी अगर आप देखेंगे तो मैं चारों तरफ लोगों से मिलकर बैठता हूँ, यहाँ के लोग इनसे बहुत ज़्यादा परेशान हैं और लगातार दो व्यक्ति हैं जो यहाँ विधानसभा में भी लगातार जीतते आए हैं। अब की बार इतने सारे लोग हैं जो चुनाव लड़ना चाहते हैं, वो सब मिल कर के एक साथ होकर के आप खुद देखना, इसी इलाके से, इसी विधानसभा से दान सिंह जी बुरी तरह इस बार हारने वाले हैं। और एक rao bahadur singh जी हैं जिन्होंने शिक्षा की शुरुआत करी। आप सभी जानते हैं इस इलाके में जहाँ पहले कुछ हुआ नहीं करता था, उन्होंने यहाँ स्कूल खोला। अब स्कूल के पीछे पीछे अनेकों रोज़गार बने, आपका बाज़ार भी बढ़ा। और आज देखिए किन कितने स्कूल पीछे पीछे खुल गए हैं। और आज चारों तरफ जब बारहवीं का भी रिज़ल्ट आया तो किस प्रकार से आपने देखा कि नंबर वन पे आपका अपना महेंद्रगढ़ रहा, सेकंड पे दादरी रहा। तो कितना हम ग्रोथ करते आ रहे हैं। ग्रोथ में ये rao bahadur singh आदमी जिसने अपने जीवन में जब इन्होंने जन्म लिया था तो मुझे अभी मालूम पड़ा कुछ दिन पहले ही, जब अपनी माँ के पेट में थे तभी इनके पिता गुजर गए थे।
और एक ऐसा आदमी जो बिना पिता के पला और जिसने जीवन में बचपन से काम धंधा करना शुरू करा, दिहाड़ी भी करी, मजदूरी करी, जहाँ पहाड़ तोड़ने पड़े पहाड़ तोड़े, जहाँ पेड़ छांगने पड़े पेड़ छांगे, लावनी करी, और ज़ीरो से उठ करके एक बिना पढ़ा लिखा आदमी ज़ीरो से उठ करके जीवन में इतनी कामयाबी हासिल करके जो कि खुद नहीं कर पाए, जो खुद पढ़ लिख नहीं पाए, इन्होंने और बच्चों को इतना पढ़ा लिखा करके, हमारे यहाँ जो सोचते थे यार मैं सैनिक लग जाऊँ, परिवार सोचता था मेरा बच्चा कोई चपड़ासी लग जाए, किसी महकमे में छोटी मोटी नौकरी लग जाए। आज यही इलाका है, यहाँ के पेरेंट्स और यहाँ के बच्चे ये सोच रहे हैं कि मैं डीसी, एसपी, कलेक्टर सब कैसे बनूं। और आज आप अखबारों में पढ़ते ही हैं आप सभी किस प्रकार से हमारे खुद के भाई किस प्रकार से एसपी, डीसी लग रहे हैं। तो कितनी गर्व की बात है, बड़ी बड़ी कंपनियों में, गुड़गांव में, विदेश में काम कर रहे हैं। तो ये तो बहुत बड़ी अचीवमेंट है और rao bahadur singh ने ये अचीव किया है। और इनका मैंने ये देखा कि राय मलिकपुर कोने वाला गांव है नांगल चौधरी का, वहाँ से लेकर के भिवानी के कोने वाली ढानी तक एक इतना छोटे से बच्चा, पाँच साल का बच्चा भी इन्हें जानता है कि हाँ भाई ये तो बहादुर है।
अच्छा।
और बड़े से बड़ा बूढ़ा जानता ही है कि ये बहादुर है। और लोग कोई नहीं ये नहीं कहता कि अरे बहादुर सिंह आ गए गांव के अंदर, कोई ऐसा नेता वाला इनका ना व्यवहार है। ये तो अपना आम आदमी तरह मिलते हैं, लोगों के बीच बैठते हैं। ग्राउंड लेवल पे इन्होंने बहुत ही मजबूती के साथ काम किया है और समाज के अंदर, पूरे इलाके के अंदर अपना नाम किया है। इसीलिए लोगों का प्यार प्रेम इनके साथ है। और जिस प्रकार से दस दस बार हर गांव के अंदर होकर आ गए, कोई नेता होकर आया क्या? और जिस भी गांव में गए, अगर गांव ने कोई भी डिमांड रखी इनके सामने ना, तो इन्होंने हर डिमांड को बिना कोई विधायक या बिना मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हुए भी इन्होंने वो डिमांड लोगों की पूरी करी है। और अभी कुछ दिन पहले की बात है, हम गागड़ा बचीनी गांव है यहाँ पर, वहाँ हमारा प्रोग्राम था, वोट वोटेज में छोटा गांव है वो, तो वहाँ पर एक बड़े बुज़ुर्ग आए अपना छोटा सा बच्चा लेकर, बच्चा होगा करीबन सात साल के आसपास का वो बच्चा था, आप जाके ज़रूर पूछ भी लेना। और उन्होंने कहा कि बहादुर सिंह जी, ये मेरा छोटा सा बच्चा है, मेरा पोता है, मैं इसका दादा हूँ, इसके माँ बाप नहीं है और मेरे पास कोई कमाई का ज़रिया नहीं, केवल ही पेंशन आती है, उस पेंशन से मैं अपना घर चला रहा हूँ। अब मैं क्या करूँ, मैं कुछ दिन तो मेरी ज़िंदगी के बचे हैं, ये बच्चे को मैं कैसे छोड़ कर जाऊँ, मैं क्या करूँ, आप इसको कुछ कर दीजिए। तो rao bahadur singh ने बिना सोचे समझे, ये आदमी कभी नफा नुकसान देखता नहीं है। अगर कोई भी ऐसे लोग हैं जिनके माँ बाप नहीं हैं, गरीब परिवार से हैं, तो इन्होंने सीधा कहा आप अपने बच्चे को कल से मेरे पास भेज दो, बचपन से लेकर के इसके आगे तक की पढ़ाई मैं कराऊंगा और थारे इस बालक को मैं डीसी बनाऊंगा। तो ये ऐसा कोई नेता है क्या कहीं? इसीलिए ग्राउंड लेवल पे ये आदमी बहुत ही ज़्यादा मजबूत है। और जिस प्रकार से आप देख रहे होंगे कि कैसे जिस भी गांव में जा रहे हैं तो इनकी पब्लिक इनके आगे बैठी हुई है।
तो वही तो इनके सारथी हैं। और एक दूसरे नेता हैं जो हवा हवाई से आए हैं, जो पैराशूट से उतर के आए हैं। जैसे एक बार कुलदीप बिश्नोई जी आए थे, सब जानते ही हैं, बड़े बड़े वादे किए, सारे वोट ले लिए, वोट बांध के अपना सीधा हिसार चले, सिम तोड़ी फेंकी और कभी यहाँ मुड़ के देखा नहीं। ऐसी हवा पैराशूट से फिर एक आदमी आया है। अब पब्लिक तैयार, उन्हें पता है कि ये आदमी क्या करने के चक्कर में है, तो पैराशूट से तो आ गया, लेकिन भाई आज की पब्लिक को वो आदमी चाहिए जो पब्लिक के बीच बैठकर उनका सुख दुख जाने, उनके साथ व्यवहार रखे, उनके सुख दुख में काम आए। इस प्रकार के ये व्यक्ति हैं। और वो व्यक्ति तो ऐसे हैं, उन सबको पता है धर्मवीर दस साल नहीं आए, वैसे ही वो आदमी भी जीतने के बाद अगर बाई चांस एक परसेंट भी, वो सीधा अपना गुड़गांव जाके बैठेंगे और अपना काम धंधा करेंगे। rao bahadur singh जिस प्रकार से इन्होंने लोगों का आशीर्वाद लिया है, और ये आदमी आने वाले चुनाव में आप देखना बहुत ही भारी बहुमत से जीत करके आपकी पैरवी करने के लिए लोकसभा के अंदर जाने का ये काम करेंगे।
अच्छा, rao bahadur singh की हमने दो चार वीडियो देखी है, तो अगर भाषा शैली देखिए, हम किसी पॉलिटिकल पार्टी का पक्ष तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो सत्य है वो उस पर बातचीत करेंगे। तो इनकी दो चार वीडियो हमने देखी थी, तो उसमें यह था कि भाषा शैली जो इनकी बिल्कुल साधारण है, क्योंकि ये तो वीडियो देखने पर कोई भी आम आदमी बताएगा कि भाई भाषा जो एकदम बिल्कुल आम आदमी की तरह है। अच्छा, कहीं ना कहीं लोगों में एक चीज़ ये बहुत ज़्यादा पनप रही है कि भाई rao bahadur singh ने शिक्षा के मामले में तो महेंद्रगढ़ को ऊपर उठाया ही है, लेकिन साथ में कहीं ना कहीं शराब से भी जुड़े हुए हैं, जो कि शुरुआत से ही थे, तो उसके बारे में भी लोग तरह तरह की अपनी बातचीत करते हैं।
देखिए, ज़्यादा ना कहते हुए मैं तो कहूँगा वो इनका व्यापार है। और जैसे मैंने आपको बताया किस प्रकार एक गरीब परिवार से पले, जो काम इन्होंने इन्हें समझ आया, जो काम इन्हें समझ आया अपना घर परिवार का पेट पालने के लिए, इन्होंने वो काम किया। और, और उसके बाद फिर इन्होंने जब अच्छा खासा सिस्टम हो गया इनका, तब लोगों ने कहा स्कूल खोला, इन्होंने उसके बाद स्कूल खोला।
अच्छा।
तो वो तो इनका कारोबार है जी। अगर वो, और हालांकि मैं तो खुद शराब के ख़िलाफ़ रहता हूँ, लेकिन जब परिवार का पेट पालना था तो इन्होंने वो काम धंधा शुरू किया।
और भारतीय जनता पार्टी जैसे नरेंद्र मोदी जी का नारा है कि भाई abki baar 400 paar, तो उस पर आपकी क्या राय है?
बड़ी हंसी आती है आजकल चार सौ पार का सुन के। मोदी जी ने बोलना बंद कर दिया चार सौ पार। अब प्रधानमंत्री, मतलब मैं बड़ी मोदी जी की बहुत इज्जत करता था प्रधानमंत्री के तौर पर, लेकिन आज का युवा भी थक चुका है उनसे। और जिस प्रकार वो धर्म की राजनीति करते हैं, भाईचारे को बांटने की कोशिश करते हैं, मेरा ये मानना है कि भाईचारा भाईचारा बटेगा और अगर देश बटेगा तो हम देश कभी हमारा आगे नहीं बढ़ सकता। अगर हम एक हैं, मजबूत हैं, एक ताकत होकर हम आगे चलते हैं तो हमारा देश बहुत कामयाबी के ऊपर जाएगा। तो आज तो मोदी जी बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म झेल रहे हैं चारों तरफ, वर्ल्ड वाइड बहुत क्रिटिसिज्म उनका हो रहा है। जिस प्रकार वो रिलीजन के ऊपर, मंगलसूत्र के ऊपर बातें कर रहे हैं, मतलब इतने बड़ी उम्र के आदमी और प्राइम मिनिस्टर चेयर पर बैठ के इस तरह की बातें करना एक्सेप्टेड नहीं है आज के युवाओं को और आज के देश के लोगों को। हम एक होना चाहते हैं और मिलकर आगे बढ़ना चाहते हैं।
तो जननायक जनता पार्टी का अपना कोई मैनिफेस्टो है कि भाई अगर जैसे वो लोकसभा में सीट जीतते हैं तो क्या कुछ जैसे महेंद्रगढ़ ज़िले में क्या कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको पूर्ण करवाना चाहिए या कुछ ऐसी चीज़ें जो अधूरी रह गई हैं?
देखिए, एक तो अभी लोकसभा में जो भी मेंबर हैं, आपने देखा है सारे BJP के बैठे हुए हैं, कोई आवाज़ नहीं उठाता कुछ भी, कोई कुछ काम करने को तैयार नहीं है। और जो हमारी रीजन की पार्टी है, जो हमारी ग्रास रूट अपने हरियाणा की धरती की पार्टी है, उसको पता है कि यहाँ हमारी समस्याएं क्या हैं और ये हमारा ही फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने रीजन की पार्टी को, हमारे इलाके की पार्टी को जिता करके लोकसभा में भेजें कि ताकि जो भी हमारे मुद्दे हैं उन मुद्दों पर वहाँ पर वो बात करें, उन पर काम भी करवाएं। क्योंकि रीजन वाला व्यक्ति तो भाई अपने रीजन के हिसाब से सारी बातें करेगा, और जो ये नेशनल पार्टीज़ हैं ये तो जब इनके हुक्म वाला ऊपर बैठते हैं, लीडर्स बैठते हैं, वो अगर कुछ बोलेंगे तो उनके हाँ में हाँ, वो कुछ मना कर देंगे तो उनकी हिम्मत नहीं हो सामने आवाज़ उठा सके। और हमारे लोकसभा क्षेत्र में आप खुद देख लीजिए, केवल कुछ ही ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से हम आगे बढ़ पा रहे हैं। शिक्षा की वजह से चलो बहुत लोग हमारे नौकरियाँ लगे, बहुत ही बढ़िया बात हुई। आज हॉस्पिटल्स खुलने लगे हैं, महेंद्रगढ़ में भी कई खुले हैं, लेकिन कोई बहुत ही बड़ा हॉस्पिटल, मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल हमारे पास यहाँ पर नहीं है। उस पर ज़रूर काम होना चाहिए, क्योंकि लोग जयपुर जाते हैं, कोई राजस्थान, बस कोई अपना दिल्ली जा रहा है। अभी रेवाड़ी का भी पता नहीं एम्स कब खुलेगा, किस प्रकार से खुलेगा। और इसके अलावा नए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हम कैसे पैदा कर सकते हैं, मेरा मानना है कि आप कुछ नए नए दरवाज़े खोलें। अब कला का क्षेत्र आप चाहिए ले लीजिए, म्यूज़िक, फिल्म्स, गुजरात में सुपरहिट, पंजाब में सुपरहिट, यूपी में गोइंग वेरी वेल, बिहार में बहुत बढ़िया चल रहा है। हमारा हरियाणा क्यों पीछे है? हम काम करेंगे, जितने भाई आर्टिस्ट हैं जिनको आर्टिस्ट तौर पर काम करना है, और आज वर्ल्ड ही आर्टिस्ट का बन गया आज तारीख में। हर युवा चाहता है कि मैं आर्टिस्ट बनूं, किस प्रकार से इंस्टाग्राम पे लोग कितने एक्टिव आज की तारीख में हैं, तो सब ग्रो करना चाहते हैं, लेकिन उनके सामने आगे रास्ता नहीं कि आगे हम क्या करें इसके बाद। तो उनके लिए हम ज़रूर काम करेंगे, अगर मौका मिलेगा तो मैं तो चाहता हूँ कि यहाँ पर फिल्म सिटी खुले, और जब फिल्म सिटी खुलेगी, फिल्म सिटी खुलने के बाद लगभग हज़ारों रोज़गार मिलेंगे, और जो युवा इस क्षेत्र में माइंडेड है, क्रिएटिव है, वो लोग इस क्षेत्र में बहुत बढ़िया काम कर सकते हैं। और मैं उनका पूरा सहयोग करूँगा, क्योंकि मैं खुद पहले मैंने थिएटर किया हुआ है, दो साल मैंने थिएटर किया है, उसका अनुभव मुझे भी है, और मुझे पता है ये इंडस्ट्री कितनी बड़ी इंडस्ट्री है ये। और अगर ये इंडस्ट्री हमारे हरियाणा के अंदर उठ कर के आती है तो बहुत ही ज़्यादा करोड़ों खरबों का उससे रोज़गार निकल कर आएगा और बहुत ज़्यादा उससे नौकरियां मिलेंगी। और उसके अलावा आप ले लीजिए स्टेडियम वगैरह, आप देखिए हमारे इलाके में कोई ऐसा बहुत बड़ा स्टेडियम है नहीं।
किसी को कोई कोचिंग करनी होती है तो और इलाकों में जाना पड़ता है, किसी को क्रिकेट की तरफ जाना है उसे दिल्ली जाना पड़ता है। एक बहुत ही बड़ा विशाल स्टेडियम हमारे इलाके में खुलना चाहिए, जिससे जो भी हमारे बच्चे स्पोर्ट्स के अंदर इंटरेस्टेड हैं, जिस भी फील्ड में इंटरेस्टेड हैं, उन सब का स्पोर्ट्स का उस स्टेडियम के अंदर होना चाहिए सारी फैसिलिटीज़, और उस प्रकार हमारे बच्चे स्पोर्ट्स में भी आगे बढ़कर जा पाएँ। तो ये हमारे मुख्य मुद्दे हैं।
जैसे आपने अभी फिल्म सिटी की बात की है, तो फिल्म सिटी हरियाणा में शायद रोहतक में तो शायद है।
हाँ, लेकिन उस चरम पे हम काम नहीं कर पा रहे ना, हम बढ़ नहीं पा रहे। हमारा म्यूज़िक इंडस्ट्री भी एक बार इतनी बढ़ी पिछले एक दो साल में, लेकिन वो भी अटक गई है बिल्कुल। और हमारी फिल्म इंडस्ट्री कहाँ है? फिल्म इंडस्ट्री हमारी ज़ीरो है। और इतने हमारे कलाकार भाई हैं, इन्हें जाकर मुंबई जाकर धक्के खाने पड़ते हैं। वहाँ वैसे ही बहुत ज़्यादा भीड़ है और वहाँ पे लोग हमें एक्सेप्ट भी कम करते हैं, सच्ची बात है। तो हमारे इलाके में इस तरह से बूम लेकर के आएंगे, यहीं फिल्म्स बनाएंगे, यहीं म्यूज़िक प्रोडक्शन करेंगे, ताकि आने वाला जो समय हो हमारा हरियाणा को लोग बोलें यार वाह कितने क्रिएटिव यहाँ के लोग हैं। उस प्रकार से काम करना है हमें।
तो अभी जैसे भारतीय जनता पार्टी से दो बार अ, सांसद रहे हैं धर्मवीर जी, लेकिन मैं एक चीज़ देखता हूँ कि मेरे को जो इस क्षेत्र में जो कमी लगती है, एक उसमें एक बहुत एक मेजर सी कमी है कि अपना जो एक रोड है जो महेंद्रगढ़ को अटेली से कनेक्ट करता है,
हाँ,
महेंद्रगढ़ को अटेली से कनेक्ट करता है ये रोड। तो ये रोड है ना, ये पिछले कई सालों से इसकी हालत ना बद से बदतर होती जा रही है। गड्ढे हैं वो तीन तीन चार चार फुट के गड्ढे हैं, तो उसका कभी सोल्यूशन नहीं हो पाया।
मैं तो गवर्नमेंट को, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को और आपके अपने विधायक को मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग अपना काम करें और जो समस्याएं हैं आप लोग उनको सॉल्व करने का काम करें। आजकल लोग बहाने मार देते हैं, मैं एक कोई मारता है मैं सरकार में नहीं हूँ, एक दूसरा बोलता है भाई मेरा मेरा पैसे नहीं है। तो इस प्रकार से हम आगे बढ़ ही नहीं सकते। जब मन के अंदर बहाने ऐसे पैदा रहेंगे, हर जवाब के लिए हमारा बहाना खड़ा हुआ है, तब तक काम बनेगा नहीं जी। और ये क्या नेता आते नहीं ना यहाँ पर। अब धर्मवीर जी हमारे यहाँ पर कभी आए तो लोग बोलें जी ये दिक्कत है आप करो, लेकिन नेता पता है मैं आ जाऊँगा, दिक्कत ये बताएंगे और काम मैं करना नहीं चाहता, मेरी मंशा नहीं है। विधायक जी हैं, वो जब भी महेंद्रगढ़ आते हैं, कभी भी आते हैं तो वापस उनकी गाड़ी गुड़गांव घर जाके रुकती है, रात को यहाँ रुकते नहीं हैं। अब कैसे लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे? अब उनको पता है सुबह मैं निकलूँगा यहाँ से घर से नीचे तो लोग नीचे फाइल ले खड़े रहेंगे अपने काम के लिए, और जिस व्यक्ति को लोगों की शक्ल देखना पसंद नहीं है, लोगों के काम करना पसंद नहीं है, जो केवल ये देख रहा है कि मैं कहाँ से क्या ज़मीन देख लूँ और कैसे मैंने जो ये कमा रखे हैं दस बीस हज़ार करोड़ रुपए, मैं कैसे उसे एक लाख करोड़ कर दूँ। तो इस प्रकार का आदमी कभी भी जनता के लिए जी काम नहीं कर सकता। हर गांव में इनके दो दो आदमी हैं आपके महेंद्रगढ़ हलके के अंदर। चुनाव के समय उनको बड़ी बड़ी रकम दे करके गांव के लोगों को बरगला करके अपने बीच लेकर के चुनाव तो जीत जाते हैं, लेकिन कभी किसी का दिल जीत नहीं पाते। तो जी यहाँ पर तो ये कहानी चल रही है। लेकिन आज यहाँ की पब्लिक, महेंद्रगढ़ की पब्लिक इतने मूड में बैठी, कुछ भी करके दान सिंह जी को और शर्मा जी को आने वाले चुनाव में जीतने नहीं देना है, किसी तीसरे आदमी को ये मौका देंगे। और मैं जनता को कहना चाहता हूँ, अगर पब्लिक मेरे को कहती है कि भाई आप लोग खड़े मत हो और ये जो नए लोग हैं पाँच सात लोग, इनमें से पब्लिक किसी को अगर समर्थन देती है, आशीर्वाद देती है, तो मैं अगर पब्लिक कहेगी तो मैं चुनाव में नहीं उतरूंगा यहाँ से। इससे अधिक मैं नहीं कर सकता यहाँ की पब्लिक के लिए, लेकिन मैं इतना कर सकता हूँ इन दोनों को हटाने के लिए जो पब्लिक की मंशा है वो मंशा पूरी करने में उनका मैं पूरा सहयोग कर सकता हूँ।
एक लोगों में बहुत सारी बातचीत चल रही है, जैसे हम सर्वे कर रहे हैं तो तरह तरह के लोग मिलते हैं, तो बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि भैया जो सांसद धर्मवीर जी कभी आए नहीं गांव में। बहुत सारे ये भी कहते हैं कि सांसद का काम ही नहीं होता गाँव में आना, वो विधायक के तौर पे जो विधायकी के मतलब इस टाइम इस समय जो विधायक हैं उनका काम है कि भाई वो गांव में आए और समस्या सुने।
जी। <laughs> मैं तो जी इन बातों से एक परसेंट भी सहमत नहीं हूँ। अगर आप देखिए, मैं सीधा आपको बताता हूँ लोगों को कि अगर मान लो rao bahadur singh आपके एमपी बने हैं, यहाँ घर है इनका, हर बीस किलोमीटर में स्कूल है इनका, कहीं ना कहीं आपको मिलेंगे और कोई आपको काम होगा आप लेकर के जा सकते हैं उनके पास।
हम्म,
विधायक ने आप काम को मना कर दिया तो rao bahadur singh आपके पीछे बैठा हुआ है, सर ये काम है, बहादुर सिंह लाओ भाई, ये लो सब काम हो गया, बताओ क्या दिक्कत है, कोई परेशान कर रहा है, परेशान कर रहा है, भाई परेशान नहीं करना, बहादुर सिंह बोल रहा हूँ।
हम्म,
तो जी काम क्यों नहीं होते?
हम्म,
एमपी के अंदर तो नौ विधानसभाएं आ रही हैं, उसका तो इन विधायकों से बहुत ज़्यादा काम है, वो तो इनके भी मुखिया है।
हम्म,
और जब मुखिया बोल मुखिया के बारे में लोग बोल रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ के, हमारे महेंद्रगढ़ ज़िले का भी कोई एमपी बना ही नहीं, सच्ची बात बताऊँ तो, तो इन्हें पता भी नहीं कि काम किस प्रकार से कराए जा सकते हैं। इस सड़कों की आप दिक्कतें बता रहे हैं, अगर बहादुर सिंह आपके एमपी होते, मैं पब्लिक से पूछना चाहता हूँ आप लोगों से, अगर ये आपके एमपी होते, आप इनके पास जाते कि एमपी साहब ये सड़क है कई सालों से बनी नहीं, तो जी बहादुर सिंह के एक साइन पे नहीं बनती सड़क। वो जो फंड मिलता है इतने करोड़ों का, एक साइन मारने पे वो सड़क नहीं बन जाती।
हम्म,
और धर्मवीर जी के तो पैसे वापस चले गए, इन्होंने लगाए ही नहीं, क्यों लगाए तो तब जब गाँव में जाए। ये तो वो व्यक्ति है, सामाजिक व्यक्ति, जो दिन हर दिन दस पंद्रह बीस गाँव में जाते हैं और आगे भी जाते रहेंगे। और जब आगे जाएंगे आपके गांव में आप बताएंगे भाई हमारी ये सड़क की ये दिक्कत है, हमारी नाली की ये दिक्कत है। कई गांव में हम गए, बोल जी पानी ऐसा गंदा नाली का पानी आ रहा है जी, टॉयलेट का पानी निकल के आ रहा है हमारा, और हमारा कोई काम नहीं करा रहा है, एमपी साहब काम नहीं करा रहे, हमारा विधायक काम नहीं करा रहा। तो ये तो ऐसे है, बोला अभी बोरिंग करवा दो तो बताओ, बोला ज़मीन में पानी ख़राब है। तो जी इतनी इनकी क्षमता है, ये तो तुरंत बोल देते हैं। लेकिन जिस दिन ये एमपी बन गए उसी दिन सीधा पाइपलाइन बढ़िया लेकर आएंगे, पानी देंगे।
तो जी ये तो बिना बात की बातें हैं, बिना बात का प्रोपेगेंडा है। अगर हाँ आपका एमएलए एमपी आपका काम करने वाला अगर व्यक्ति है तो जी आपके इलाके में आपकी समस्याएं दूर करना उनका काम है और आपका काम है उनसे सवाल पूछना। लोग सवाल नहीं पूछते। मेरे को बड़ा दुख होता है, गांव में बैठ के बोलते हैं अरे भाई ये तो आया नहीं, अरे भाई ये तो काम ना करे, अरे भाई ये तो गुंडा है। लेकिन जब वो गांव के अंदर आते हैं तब आप सवाल क्यों नहीं पूछते उनसे? आप क्यों नहीं कहते भाई हमारे काम की, हमारे गांव की ये दिक्कत है, भाई करके दे, तेरे को वोट दिए हैं, फिर क्या कीमत आपके वोट की? अगर आप वोट देकर भी ये सोच रहे हैं कि हमारे तो काम का ही नहीं है, फिर क्या कीमत हमारे वोट की? और क्या युवाओं की आज हालत हो रखी है देश के अंदर?
हम्म।
आप खुद देखिए ना किस प्रकार से हमारे पैंसठ प्रतिशत युवा देश के अंदर बेरोजगार हैं, इसके ऊपर कोई बात ही नहीं करता।
नहीं, इसमें ये है कि जैसे कुछ लोग तो कहते हैं कि भाई भारतीय जनता पार्टी के समय जो भर्तियाँ निष्पक्ष हुई हैं, और बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि निष्पक्ष तो तब होंगी जब भर्तियाँ निकालेगी सरकार। तो कुछ कह रहे हैं कि भाई सरकार भर्तियाँ नहीं निकाल रही। हरियाणा में इस वक्त कह रहे हैं कि नंबर वन पे है हरियाणा स्टेट जिसमें सबसे ज़्यादा बेरोजगारी है, और कुछ लोग कह रहे हैं कि भाई भर्ती ईमानदारी से हुई है।
युवाओं जी, युवा तो चारों तरफ प्रदर्शन कर रहा है आज, हर इलाके में युवाओं के चल रहे हैं प्रदर्शन, हमें नौकरी दो। अब आप बच्चा पढ़ लिख जाए, माँ बाप ने ज़िंदगी भर सुबह से लेकर रात तक उनके लिए मेहनत करते रहे, ज़मीन रगड़ते रहे, माँ रोटी बनाती रहे, चूल्हे पे हाथ जलते रहे, बच्चे के अस्सी परसेंट आए, नब्बे परसेंट आए, बारहवीं पास करी, कॉलेज पास करी, और सामने फिर सामने बंजर सब कुछ, बेरोजगारी। वो क्या करे युवा? फिर सामने थमा दिया हाथ में मोबाइल फ़ोन, पूरे दिन मोबाइल में लगे रहो, इंस्टाग्राम फेसबुक पूरे दिन लगे रहो, औरों को देखते रहो, औरों की चाह देखकर औरों को आगे बढ़कर सोचते रहो कि मैं भी ऐसा बनूं। लेकिन ये मोबाइल फ़ोन ऐसी बड़ी बीमारी है जो बेरोज़गारों के हाथों में थमा दी गई है कि वो बेरोज़गारी अपनी भूल जाए और पूरे दिन अपना मोबाइल फ़ोन पर लगे रहे। और आज आप देख लीजिए गाँव के अंदर जिस प्रकार से पहले पचास साठ सौ बच्चे दौड़ मारा करते थे, आपको याद होगा किस प्रकार से दौड़ मारते थे, कितने इंटरेस्टेड थे ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए। आज गांव में जाइए आप, पांच बच्चे हैं मुश्किल से जो दौड़ मार रहे हैं, जिनके परिवार की हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, जिनके रोटी के लाले हो रखे हैं, केवल वो बेचारा लड़का दौड़ मार रहा है। और उसको भी आज ये हो गया है जब से अग्निवीर आया है, ये तो वीरों को अग्नि में जला रहे हैं, हमारे तो युवा वीर हैं, सबको अग्नि में जलाने का काम कर रहे हैं। अरे क्या होती है चार साल की नौकरी, मत दो ना इससे अच्छा, या तो पूरी दो, बोले चार साल नौकरी कर लो और उसके बाद अपने गांव आ जाओ, बंदूक चलानी सिखा देंगे। और फिर गांव में क्या करेगा वो, गांव में आके क्या करेगा, बंदूक ही काम आएगी फिर उसके।
हम्म, हम्म,
और नहीं तो फिर समाज के अंदर लोग बोलेंगे भाई देख तेरे छोरे में की कमी रह गई थी, इस कमी के कारण निकाल दिया गया इसको, बाकी उसका उसका छोरा रख लिया।
हम्म,
तो बच्चे की मानसिकता पर कितना असर पड़ेगा? अब मानसिकता के ऊपर, मेंटल स्ट्रेस के ऊपर कोई काम ही नहीं कर रहा। इतने स्ट्रेस्ड हैं बच्चे, इतने ज़्यादा स्ट्रेस्ड हैं कि एक चीज़ पर दो मिनट भी ध्यान नहीं लगा पा रहा बच्चा, माइंड घूम रहा है हर सेकंड। मैं युवाओं से मिलता हूँ, माइंड घूम रहा है हर सेकंड, कभी कुछ सोचते हैं कभी कुछ सोचते हैं, एक पॉइंट पे आके कोई रुक नहीं पा रहा है। इस तरह के आज हालत बना दिए गए हैं, लेकिन कोई इन बातों पर चर्चा ही नहीं कर रहा। आज पेरेंट्स आप देख लीजिए, छोटे छोटे पाँच साल के बच्चे हाथ में मोबाइल फ़ोन दे देते हैं। इतना कीन हो गया मोबाइल फ़ोन का, इतना यूज टू हो गया है, नशा ही तो है जी, ये भी तो नशा है मोबाइल फ़ोन का, सबसे खतरनाक ये नशा है। वहाँ पे औरों की ज़िंदगी देख के सोचो यार मैं ऐसा बन जाऊँ, फिर अपने माँ बाप को कोसो यार माँ बाप को थम नहीं कर पाए मेरे लिए। अरे तू युवा है, उठ ना, अगर कोई दूसरा कर सकता है तो तू भी आगे बढ़ के अपनी ज़िंदगी में मेहनत कर। अब मैं पार्टी का युवा प्रधान हूँ, लेकिन मैं कभी प्रधान तरह लोगों से मिलता ही नहीं। वो पद है वो पीछे का है जी, मैं आगे संघर्ष करना है जीवन में, संघर्ष करके लोगों के लिए कुछ करना है, कुछ करके दिखाना है। दुनिया में आए हैं तो कुछ करके दिखाएं कि कल को जब चले जाएं तो लोग बोले यार क्या आदमी था, बहुत ही बढ़िया इन्होंने काम किया। ऐसी सोच युवाओं को रखनी चाहिए आज। तो मैं सबको कहूँगा कि अपनी ज़िंदगी में सारे युवा फोकस्ड हो जाएं और जो करना चाहते हैं वो करें और जी जान से मेहनत करके करें। घर बैठे बैठे कोई आपको आके रोटी नहीं देने वाला, घर बैठे बैठे कोई रोज़गार नहीं देने वाला। धूप में तपना पड़ेगा, रंग अपना काला करना ही पड़ेगा और लोगों के बीच जाके अपना व्यवहार बनाना ही पड़ेगा। अकेले जीवन में रहकर आप कभी कामयाब नहीं होगे। लोगों में घुल मिल जाओ, उनमें एक हो जाओ और जीवन में अपना काफिला बनाओ, अपना भाईचारा बनाओ और आगे बढ़ो। फिर देखो ज़िंदगी में खुशहाली देखें आप, ग्रोथ देखो आप फिर लोगों की, बहुत ही मज़ा आएगा।
अभी आप डेली चुनावी दौर दौरा कर रहे हैं तो आज भी आप कहीं चुनावी दौरे पर जाएंगे, क्या प्लान है आज?
जी, आज भी हम हमारे काफ़ी गाँवों के अराउंड 29 आज हम गांव करने वाले हैं। तोशाम की ओर जा रहे हैं आज हम।
तो शाम की तरफ जा रहे हैं।
हाँ, और तोशाम के अंदर हम दो दिन पहले भी गए थे। अब मैं उससे हाँ,
वही, क्योंकि मेरी आपसे बातचीत हुई तो आप कह रहे थे कि आज हम तो शाम से, शाम के समय जब अपनी बात हुई थी तो आपने बताया था कि तो शाम से निकल रहे हैं, अभी आज फिर तो शाम की तरफ।
आज फिर तोशाम की दौड़ है हमारी और रात के 11-12 बजे तक तोशाम की ही आज हमारी दौड़ रहेगी। और तोशाम में जब मैं गया, पहली बार ही गया था मैं भी, मैं कभी जाना हुआ नहीं। मैं तो अभी देख रहा हूँ किस प्रकार से ये जो विधानसभा इलाके हैं कैसे बने हुए हैं, लेकिन सब जुड़ा हुआ है जी, सब जुड़ा हुआ है, कुछ है ही नहीं। तोशाम में भी कुछ नहीं,
एक मिनट में आपको दीक्षांत वीडियो चल रहा है ना कंटिन्यू? हम्म।
तोशाम भी ऐसा उजड़ा हुआ है, वहाँ कुछ नहीं है। मैंने देखा यार ये तो कुछ है ही नहीं यहाँ पर तो। मतलब मैं अपने महेंद्रगढ़ को समझता था कि बहुत बैकवर्ड है ये वाला विधानसभा, लेकिन इससे ही बहुत बैकवर्ड विधानसभाएं हैं यहाँ पर।
अच्छा।
बड़ी पीड़ा होती है मन के अंदर की कुछ हो ही नहीं रखा, कोई ग्रोथ ही नहीं है। जाके आप देखेंगे सब बंजर है, सब कुछ बंजर है। और अगर चुनाव की आप देखें तो मुझे नहीं पता था वहाँ कैसा rao bahadur singh जी को लेके उनका लोगों में प्रेम होगा, क्योंकि मुझे यहाँ का पता है इनके लिए लोगों का प्रेम है। नांगल चौधरी में बहुत प्रेम है, नारनौल में चुनाव लड़े हुए हैं वहाँ बहुत प्रेम है इनके लिए, महेंद्रगढ़ में तो जी खासकर है ही, बारड़ा में हमारा बहुत स्ट्रांग है, दादरी में हमने कल प्रोग्राम करे, दादरी में भी बहुत हमारी मजबूत है, पार्टी भी मजबूत है, बहुत तगड़ी मजबूत है, और ये आदमी अपने दम पर ही बहुत ज़्यादा मजबूत है चारों तरफ। और अगर किसी के अंदर आज डर है ना दोनों के अंदर, तो rao bahadur singh का डर बैठा हुआ है उनके अंदर, और ऐसे ऐसे धड़कनें उनकी हिल रही हैं। और इनकी वजह से आज धर्मवीर जी देख ले कैसे गांव में जा रहे हैं, उनके घर वालों को भेज रहे हैं, नहीं तो जी घर से बाहर जाने का जी वो करते ही नहीं थे, बाहर जाते ही नहीं थे। अब इनकी वजह से, इनकी मेहनत को देखकर अब सब लोग भाग रहे हैं कि भाई भाग लो भाई, नहीं तो बहादुर पता नहीं क्या कर देगा, क्योंकि लोगों को पता है ये बहादुर है, कुछ भी कर सकता है, इतना मजबूत आदमी है। आने वाले ये जो चुनाव है सबको पता है कि भाई ये बहादुर जो है ये आदमी ये चुनाव निकाल सकता है। और इनके वोट काटने के लिए, केवल इनके वोट काटने के लिए दान सिंह जी को खड़ा किया। दान सिंह जी का क्या लेना देना था, इतने बड़े परिवार की टिकट काट करके हुड्डा साहब वहाँ दिल्ली बैठे और दान सिंह जी के लिए वहाँ पैरवी करी और इनको वहाँ बैठ करके टिकट दिलवा कर आए। क्यों दिलवा कर आए जी? क्योंकि आसपास के वहाँ कोसली वोसली के वोट चाहिए, उनका छोरा रोहतक से जीत जाए, और यहाँ से चाहते हैं कि भाई किमी ना किमी करके धर्मवीर पार हो जाए, क्योंकि बिजनेस पार्टनर है। अगर आपको नहीं पता है तो धर्मवीर जी, दान सिंह जी, ये सब बहुत ही लंबे समय से बिजनेस पार्टनर हैं। तो जी ये तो ये है कि अगर राव बहादुर आ गया तो उनके धंधे पर लग जाएगा ताला, और rao bahadur singh फिर ऐसा काम कर देगा, फिर आगे तक के लिए इनकी राजनीति हो जाएगी खत्म। तो इसी प्रकार ये लोग आज हवाई फायरिंग कर रहे हैं, केवल अपने पीछे 200 आदमी यूं लेके घूम रहे हैं सेना, लेकिन बहादुर के हनुमान तो उनके सामने गांव में बैठे हुए हैं। हमारे जो जी कैमरा में जो आ रहा है रोज दिख रहा है आपको, वो ओरिजिनल है, वो वहीं गांव का है, वहीं ज़मीन के लोग खड़े हैं इनके लिए। लेकिन जो इनका दिख रहा है ये गुड़गांव से गाड़ियाँ ला लाकर 400-500 और गांव में जाकर गुड़गांव के लोग दिखा करके वोट लेने की कोशिश कर रहे हैं। पब्लिक इतनी बावली नहीं है, आज की पब्लिक बहुत शानी हो गई है, पब्लिक देख रही है क्या चल रहा है। तो जी इनका समर्थन और इनके लोग, इनकी ताकत तो इनके सामने गांव के अंदर बैठी हुई है, और जो दूसरे आए हैं उनके पीछे उनकी ताकत है। तो जी मैं तो ये कहता हूँ, जिसने लोगों का दिल जीता है ना, जो दिल के लोगों में राज करता है, वही इस चुनाव को जीतेगा। और आज चारों तरफ एक ही नारा चल रहा है, जो गाड़ी पे भी लिखा हुआ है कि abki baar बहादुर पार।
हम्म, abki baar बहादुर पार। तो दोस्तों, बातचीत के सिलसिले को अपन यहीं पर ख़त्म करेंगे। मैं आपको बताऊं कि जैसा मैंने आपको बताया था, युद्धवीर जी से हमने समय मांगा, इन्होंने हमें समय दिया, इनसे बातचीत की, इनकी विचारधारा आपके सामने पेश की। मैं आपको बताऊं, spokesperson का किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से किसी भी प्रकार का कोई कनेक्शन नहीं है, फिर चाहे वो जजपा हो, भाजपा हो, congress हो या चाहे कोई निर्दलीय उम्मीदवार हो। हमारी कोशिश है गांव-गांव जाएं, लोगों से बातचीत करें कि भैया इस बार कौन सी पार्टी जीतने की संभावनाएं हैं। आज जैसे युद्धवीर जी से मुलाकात की, कोशिश रहेगी rao dan singh जी से भी मुलाकात हो, कोशिश रहेगी धर्मवीर सिंह जी से भी मुलाकात हो, उनकी भी विचारधारा आप लोगों के सामने हम कोशिश करेंगे कि आप लोग उनकी विचारधारा को भी सुन पाएँ। तो कोई मैसेज जनता को?
मैं तो ये कहूँगा कि तीन नंबर पर मुहर लगाओ और rao bahadur singh जी को जिताओ। और सारे युवाओं से मैं आग्रह करूँगा कि इस चुनाव के अंदर एक ऐसे व्यक्ति का साथ दें जो आने वाले समय में आपके पूरे क्षेत्र के लिए काम करेगा और गांव में जाकर गांव की समस्याएं सॉल्व करेगा और आपके बीच रहेगा। तो आप सभी ने मुझे सुना, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। राम राम, जय हिंद।
तो दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी और चुनावी सर्वे और किसी और चुनावी दौरे के साथ। तब तक के लिए बने रहिए स्पोक्स पर्सन पर।